बहुत बहुत स्वागत है मित्रो रुपेन आर्शा के इस यूटीब चनल में और मैं आपका दोस्त रुपेन आर्शा हेल्ज सीरीस चल रही है आज का टॉपिक है नी पेन, बेक पेन और मुटापा तीनो एक साथ कौनसी ऐसी चोटी सी एकसराइस है कि आप तीनो में से मुक्ती पा सकते हैं जो भी 60 प्लस है अभी तो कई लोगों को 45 प्लस में भी नी पेन की समस्या हो जाती है और आज की इस जनरेशन में बेक पेन बहुत कॉमन हो गया है ओबेसिटी मुटापा बहुत ही कॉमन समस्या है एक ऐसी एकसराइस जो नी पेन, बेक पेन और मुटापा इन तीनों से आपको मुक्ती दिला सकती है यह वो देखिए उससे पहले कल फेस्बुक फ्रेंड्स के लिए है कल जो हमने वीडियो डाला था, लाइव प्रोग्राम में एक बार सोचिये तो सही यार क्या कहा था, फेस्बुक पे लाइक मत कीजिएगा टोटल हमने फ्रेंड्स ग्रूप में और जो भी ग्रूप में हम है वहाँ सभी को शेयर किया था तकरीबन 1000 लोगों ने देखा और 2500 लोगों ने फेस्बुक पे लाइक किया जिसके लिए मना किया था, वो ही किया अगर वो ही 2500 हमारी चेनल को सस्क्राइब कर लेदे सिर्फ तीन लोगों ने चेनल सस्क्राइब किया तो वो नमबर बहुत बढ़ जाता जिसकी हमें आवाज रकता थी तो कीजिएगा Facebook पे like हमारा motive achieve नहीं कर पाएगा हमारी सारी मेनत बेकार जाएगी 20 फरवरी किस से पहले हमें 1000 subscribers करने है तो Facebook पे like मत कीजिएगा वीडियो open करके नीचे जो लाल कलर का subscribe का button होता है उसे दबा दीजिए और चैनल को subscribe कर लिजिए ठीक है अब देख लेते हैं वो experiment वो simple सी exercise जिससे knee pain, back pain और मोटा पा तीनों से आपको मुक्ती मिल जाएगी आपको करना क्या है बहुत simple उल्टा चलना है उल्टा चलना है दिन में एक घंडा 60 minutes एक साथ शायद आप ये न कर पाए तो 30-30 minutes के दो segment decide कर लिजिए 30 minutes सुबह, 30 minutes शाम को ज्यादा तेज चलने की कोशिश मत किजिएगा क्योंकि उल्टा चलना कई बार problems create कर सकता है और घर में चले तो बहुत ही सोच समझ के चलिएगा कहीं चोट चपेट में लग जाए क्योंकि शाम को और सुबह में अभी तो ठंड ज्यादा है तो शायद आप गार्डन में ना जा पाए उल्टा चलने की practice कर लिजिए एक घंटा रोज पंदरा दिनों के अंदर नी पेन और बेक पेन में से तो आपको मुक्ती मिली जाएगी मोटा पे में हम सिर्फ इतना कहते हैं अब वेट का नहीं कह रहे हैं जो पेट आपका बाहर आ गया है वो धीरे धीरे अंदर जाना शुरू हो जाएगा उसमें एक नॉम्स भी हमें बताया गया है कि शाम का आहर आप सुरियास से पहले ले लो लेकिन इस लाइफ में तो यह पॉसीबल नहीं है कई लोगों के लिए तो अगर हो सके हम जैन है तो हम तो हमारे यहां तो वो है कि चौवियर कर लो तो सुरियास से पहले खाना खा लिया अदर्वाइस आप यह एक्सेस चालू रखो पहले दू में से तो आपको स्वता अनुबह हो गया है कि आपका पेन गायब हो गया पंदरा दिनों के बाद आपको अनुबह हो जाएगा और आप शाम को अगर बारी आहर नहीं लेते हो बैलेंस डायट लेते हो तो आपको मोटा पे में भी चमतकरिक रिजल्ट देखने को मिलेंगे फिर से बता रहे हैं उल्टा चलना है जो नॉर्मल स्पीड से आप चलते हो उससे उल्टा चलने की स्पीड थोड़ी धीमे रखिए घर में चल रहे हो तो बरोबर देख लीजिए कहीं गीर न जाए कहीं चोट चपेट न लग जाए इतनी सी सिंपल एक्सराइस करके जरूर देखिएगा हमारे इस चैनल को सस्क्राइब कीजिए फेस्बुक पे लाइक मत कीजिएगा दोस्तो चैनल को सस्क्राइब कीजिए हमें आप लोगों के साथ की अभी बहुत आवश्यक्ता है वीडियो को लाइक करना यूट्यूग पे फेस्बुक पे नहीं और अपने परिजनों में शेर कीजिएगा नए वीडियो के साथ फिर में लेंगे बहुत बहुत शुक्रिया